भाई इस पॉइंट पे तो मैं कह सकता हूँ कि गेगे का सबसे फेवरेट कैरेक्टर सुकुना ये ऑफिशियली मैं लिख के भी दे सकता हूँ तुम लोगों को, क्योंकि अब चीजें वैसे ही दिख रही हैं। गेगे ने सुकुना के साथ वही किया जो उसने सीरीज के स्टार्टिंग में गोजो के साथ किया था, उसे अनस्टॉपेबल बना देना। मतलब इस पॉइंट पे सुकुना के आगे कोई भी नहीं टिक रहा है, हर किसी को धड़ाधड़ पेले जा रहा है बंदा। और ये मैं कैसे कह पा रहा हूँ, वेल जुजुत्सु काइसेन का चैप्टर 245 रिलीज हो चुका है और रीड करने के बाद मेरा कुछ ऐसा रिएक्शन था।
एकदम इन्होंने वक्त बदल दिया, जज्बात बदल दिए, जिंदगी बदल दी। एक।
पर अगर इस चैप्टर की बात करें तो इस चैप्टर में हकारी और उराउमे की फाइट को कंटिन्यू किया गया है और हमें सुकुना का हिगुरुमा के डोमेन में ट्रायल दिखाया गया था, जिसमें उस ट्रायल में सुकुना गिल्टी तो प्रूव हो जाता है, लेकिन this was exactly what Sukuna wanted. Well chapter बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो एंड तक वीडियो के साथ जुड़े रहना। शुरू करते हैं वीडियो को। वेल चैप्टर शुरू होता है और यहाँ पर हमें हकारी और उराउमे की फाइट को रिज्यूम किया जाता है, जहाँ उराउमे यूज करती है फ्रॉस्ट काम। अब ये फ्रॉस्ट काम उराउमे की स्ट्रॉन्गेस्ट टेक्निक्स में से एक है, क्योंकि ये अपने ओपोनेंट को छूते ही उसे जमा देगी। और ये जो फ्रॉस्ट काम का अटैक है ये, ये आइस सॉर्सरी का ट्रू एसेंस है, मतलब one of the purest attacks में से एक है जो आइस एसेंस को अपने पीक तक लेके जाती है। अब इस अटैक से उराउमे हकारी का हाथ जमा देती है और उसे तोड़ देती है, जिसमें हकारी उसे क्विकली रीजनरेट कर लेता है और फिर वो उराउमे को पकड़ के बिल्डिंग के ऊपर ही फेंक देता है। अब तुम यहाँ पर सोच रहे होगे कि हकारी के पास इतनी अच्छी हीलिंग कहाँ से आ गई, तो चैप्टर 237 को थोड़ा याद करो, जब काशिमो बैटल में उतरा था तब हकारी भी उराउमे के साथ लड़ रहा था, याद है? तभी उसने खोला था अपना डोमेन एक्सपेंशन, तो ये उसी का नतीजा। और जिन लोगों को यहाँ पर हकारी के डोमेन के बारे में नहीं पता, तो बेसिकली हकारी का डोमेन कुछ इस तरह डिजाइन हुआ है जहां पर वो एक गैम्बलिंग का गेम खेलता है और जैकपॉट हिट करने पर उसके पास इनफाइनाइट कर्ज एनर्जी आ जाती है और मैक्स लेवल हीलिंग। याद रखना सिर्फ कुछ ही समय के लिए आती है, अगर लॉन्ग टर्म के लिए आ गई तो ये बंदा अनस्टॉपेबल हो सकता है। अब इस पॉइंट पे उराउमे रियलाइज करती है कि हकारी का जो हीलिंग फैक्टर है वो सुकुना को भी सरपास कर रहा है और यहाँ पर हकारी लिटरली उराउमे के ऊपर भारी बढ़ रहा था। यहाँ उराउमे आइस फ्रॉस्ट का इस्तेमाल करती है और वो हकारी के पैरों से स्टार्ट करती है, लेकिन गेस what, Hakari अपना एक जूता उतार देता है और अपने नंगे पैर से उराउमे को किक करता है। यहाँ पर उराउमे हकारी को कहती है कि उसने उसके पावर को मिसजज किया था क्योंकि उसने मॉडर्न डे कर्स सॉर्सरर को ऑब्जर्व किया जो कि मोर लाइक ह्यूमन रहना चाहते हैं, ह्यूमन नेचर पोजेस करते हैं जैसे ऑनेस्टी, ह्यूमैनिटी, और उराउमे के हिसाब से ये सब चीजें ह्यूमंस या फिर कर्स सॉर्सरर को वीक कर देती हैं। लेकिन उराउमे के हिसाब से हकारी डिफरेंट है, उसके पास ह्यूमन नेचर के फीलिंग्स काफी नेग्लिजिबल अमाउंट में है, बंदा अपने आप में ही खुश रहता है और उसे किसी बात की ह्यूमैनिटी या डर की जरूरत ही नहीं है, तो इसलिए वो अपने पावर का फुलेस्ट एक्सटेंट इस्तेमाल करने की सोचती है। अब यहीं पर हकारी भी कहता है कि भाई हर कोई आजकल ह्यूमैनिटी की बात कर रहा है, ये कोई ट्रेंड वेंट सा चल रहा है क्या, जिसपे वो आगे भी कहता है कि उसने यूटा से भी सेम चीजें सुनी थी और वो इसे काफी ग्लूमी या फिर एनोइंग लगता था, लेकिन हकारी के लिए यूटा वो बंदा है जो कि अपने बात पे अड़े रहता है, मतलब प्रोमिसेस को निभाता है, तो इसलिए हकारी यूटा की रिस्पेक्ट करता है। और यहाँ पर उन दोनों के बीच में बैटल फिर से हाइप्ड अप होकर शुरू हो जाती है और इस बैटल में आगे होता है जी हाँ, बैटल यहीं पर रुक जाती है। वेल अब सीधा पैनल शिफ्ट होता है इतादोरी Sukuna और Higuruma के डोमेन पर, जहां वही इतादोरी के ऊपर शिबुया का मास मर्डर का केस चल रहा था और यहाँ पर Higuruma इतादोरी को डिफेंड करता है कि वो मास मर्डर Sukuna ने किया था, इतादोरी तो बस उसका होस्ट था। अब आके Higuruma भी Sukuna के ऊपर एक्यूजेशंस लगाता है कि Sukuna ने उस इंसिडेंट के पहले भी बहुत सारे कांड किए हैं और उसका माइंडसेट हमेशा डिस्ट्रक्शन की तरफ ही गया है और Sukuna को माफी भी तभी मिल सकती है जब कुछ ऐसा एविडेंस मिल जाए कि Sukuna का दिमाग थोड़ा खराब है या फिर वो मेंटली इल है, जो कि कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से माफी के लायक होती है। अब यहाँ पर Sukuna भी लाइक,
बकचोदी मत कर लौड़े।
जी हाँ, वो आगे कहता है कि भाई मुझे तेरे सारे रूल्स पता है, जब मैं इतादोरी के बॉडी के अंदर था और जब तूने ट्रायल भी चलाया था ना, तब मैंने सारे रूल्स सुन लिए थे, तो बस ज्यादा बकचोदी मत कर और सीधा ट्रायल सुना, मुझे तो बस तुम्हारी उस स्वॉर्ड में इंटरेस्ट है। तो यहाँ पर ट्रायल खत्म होता है और जजमेंट प्रूव करता है Sukuna को एज गिल्टी, मतलब हाँ उसका दोष है शिबुया के मैसेकर में। और यहाँ पर जज सुना देता है Sukuna को डेथ पेनल्टी, जिसमें हम सब तो ये पैनल देख के काफी ज्यादा खुश होता है, लेकिन इसके नीचे ही हमारी खुशियां ऐसे टूटती हैं जैसे आजकल के चौदह साल के बच्चों के दिल। Sukuna इस बात पे हंस रहा है जैसे उसने इसी का एंटिसिपेट किया हो। और अभी यहाँ पर Higuruma का डोमेन खत्म होता है और उसके पास आती है एग्जीक्यूशनर स्वॉर्ड। अब यहाँ पर Higuruma सोचता है कि Sukuna ने मेगुमी के बॉडी के ऊपर कंप्लीट कंट्रोल पा लिया है और इवन गोजो के फाइट के बाद शायद Sukuna के पास मेगुमी की कर्स टेक्निक नहीं है, मतलब मोस्ट लाइकली वो उसे यूज नहीं कर सकता। तो अभी Sukuna के पास बचा है सिर्फ और सिर्फ वही क्लीव और डिसमेंटल, या फिर कह सकते हैं उसका मैनेवलेंट श्राइन। तो अब अगर ये चले गए तो Sukuna यहाँ पर पावरलेस है। तो इस बात पे मौका ना गवाते हुए Higuruma एग्जीक्यूशनर स्वॉर्ड से अटैक करता है और इसी बात पे बैकअप के लिए सारे जुजुत्सु सॉर्सरर्स कूद जाते हैं बैटलफील्ड में और पीछे से आवाज आती है Higuruma को, भाई तुझे मरना है क्या? और यहीं पर Sukuna यूज करता है डिसमेंटल। जानता हूँ बहुत बड़ा क्वेश्चन है कि भाई ऐसा कैसे हो सकता है, तो फिक्र मत करो, इसका एक्सप्लेनेशन नीचे ही दिया गया है इस पैनल में। तो यहाँ हमें बताया जाता है कि Higuruma का डोमेन अपने ओपोनेंट की कर्स टेक्निक जो है कुछ समय के लिए ले लेता है ताकि वो एग्जीक्यूशनर स्वॉर्ड परफॉर्म कर सके, लेकिन अगर उसका ओपोनेंट एक कर्स्ड टूल पकड़ा है तो जजमैन उस कर्स्ड टूल को टारगेट करेगा और उसकी कर्स टेक्निक या फिर उसकी जो एबिलिटी है वो ले लेगा और यहीं पर चैप्टर खत्म हो जाता है। अगले वीक नो ब्रेक। वेल अभी के लिए हम इस चैप्टर के बारे में क्या क्या जानते हैं। Hakari Uraume में भारी पड़ रहा है वो तो अलग बात है क्योंकि फाइट अलग चल रही है। Higuruma का ट्रायल खत्म हो गया और, और वही हुआ जो Sukuna चाहता था। Sukuna के कर्स टूल की कर्स टेक्निक कुछ समय के लिए सस्पेंडेड है और सारे जुजुत्सु सॉर्सरर्स अभी बैटलफील्ड में उतर चुके हैं। मतलब नेक्स्ट चैप्टर में तबाही तो होने वाली है। वेल मैं इस चैप्टर के स्पॉइलर के वीडियोस भी पहले देख रहा था और vyuk के हिसाब से यहाँ पर जो यूटा का इमेज है तो भाई ने इस मार्क को केंजाकू का मार्क समझा था कि केंजाकू ने यूटा के बॉडी के ऊपर कंट्रोल पा लिया। फिर ये मुझे इतना ज्यादा कन्विंसिंग नहीं लगता है। बाकी तुम्हारी मर्जी है, तुम क्या सोचते हो उसके बारे में तुम मुझे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हो। मैं तो कोई थ्योरी बनाने नहीं वाला जिसके बारे में मैं जानता नहीं हूँ। वेल चैप्टर में तो काफी ज्यादा मजा आया। तो मेरे हिसाब से अब सॉर्सरर्स को सिर्फ और सिर्फ प्लॉट आर्मर ही बचा सकता है या फिर किसी चीज का तो जुगाड़ करना पड़ेगा गेगे को, क्योंकि इस पॉइंट पे तो मुझे Sukuna अनस्टॉपेबल लग रहा है भाई। बंदे के पास सब चीज का इलाज है और उसके सामने कोई टिक भी नहीं रहा है। मतलब उसने गोजो तक को काट दिया, वो बंदा जो कि सारे सॉर्सरर्स को अकेले सोलो कर सकता है। तो यहाँ पर मुझे सिचुएशंस काफी आउट ऑफ हैंड लग रही है। वेल, बाकी अगर तुम्हें ये वीडियो पसंद आई तो तुम वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मैं मिलता हूँ तुम लोगों को किसी और वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।